MS Word 2019 class 14। इस क्लास में आप सीखने वाले हैं SmartArt के बारे में। SmartArt होता क्या है? तो एक्चुअली में SmartArt word में एक ऑप्शन है जिसमें पहले से बहुत सारे डायग्राम बना के रखे हुए हैं, जिनका इस्तेमाल करके आप डॉक्यूमेंट को फटाफट तैयार कर सकते हैं। साथ ही इनके साथ और भी बहुत सारे ऐसे टूल्स आते हैं जिनके द्वारा आप इन SmartArt को कस्टमाइज कर सकते हैं, इनमें जो शेप इस्तेमाल हुए हैं उन्हें फॉर्मेट कर सकते हैं। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अपने डॉक्यूमेंट में SmartArt को इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। वहाँ पे इलस्ट्रेशन ग्रुप के अंदर SmartArt का टूल मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने पे एक नया विंडो अपीयर हो जाएगा जिसमें लेफ्ट साइड में कैटेगरीज के नाम है और राइट साइड में लिस्ट है। जब भी आप किसी कैटेगरी पे क्लिक करेंगे तो उसमें जितने भी डायग्राम अवेलेबल होंगे वो सब के सब आपको लिस्ट में नजर आएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे एक लिस्ट चाहिए तो मैं लिस्ट पे क्लिक करूंगा और लिस्ट से संबंधित जितने भी डायग्राम यहाँ पे हैं वो सब हमें नजर आने लगेंगे। किसी पे भी क्लिक कीजिए और ओके पे क्लिक कीजिए और वो आपके डॉक्यूमेंट पे अपीयर हो जाएगा। इसी तरह अगर आप दूसरा डायग्राम लेना चाहते हैं तो आप दूसरा डायग्राम भी ले सकते हैं। उसके लिए वापस इंसर्ट में जाएंगे, इलस्ट्रेशन ग्रुप के अंदर SmartArt पे क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पे मैं एक हायरार्की वाला लेना चाहता हूँ तो मैंने हायरार्की पे क्लिक किया और मैंने इस पे क्लिक करके ओके कर दिया और आप देख सकते हैं कि यहाँ दूसरे टाइप का एक SmartArt अपीयर हो गया। इसी तरह कुछ और अगर मुझे लेना हो तो वो भी हम लोग ले सकते हैं। इंसर्ट में जाएंगे, SmartArt में जाएंगे। फिर इसी तरह जैसे साइकिल एक मोस्ट पॉपुलर डायग्राम है, अगर इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बस इस पर एक बार क्लिक कीजिए, ओके पे क्लिक कीजिए और तुरंत ये आपके पेज पे अपीयर हो जाएगा। MS Word में पहले से बहुत सारे ऐसे टूल हैं जिनके द्वारा आप अपने SmartArt को और अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके लिए जिस SmartArt को आप फॉर्मेट करना चाहते हैं या उसमें एक एडिशनल स्टाइल अप्लाई करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस SmartArt पे अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसके बॉर्डर पे क्लिक कर देंगे। इससे क्या होगा कि ये पूरा का पूरा SmartArt सेलेक्ट हो जाएगा। अदरवाइज इसमें एक एक शेप और टेक्स्ट वगैरह जो लिए हैं उन्हें भी आप अलग-अलग सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हमें SmartArt को सिलेक्ट करना है तो हमने कंप्लीट SmartArt को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने पे आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको दो नए टैब नजर आएंगे, एक डिजाइन का और एक फॉर्मेट का। डिजाइन टैब पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको SmartArt स्टाइल की एक गैलरी मिल जाएगी, जिस पे क्लिक करते ही अलग-अलग तरह के आप देख सकते हैं स्टाइल आपके SmartArt में अप्लाई हो जाता है। तो जो भी आपको पसंद आए बस उस पर क्लिक कीजिए और वो तुरंत उस पर अप्लाई हो जाएगा।
अगर आप कलर को चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कलर ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको अलग-अलग तरह के कलर मिलेंगे। जो भी आपको पसंद हो बस क्लिक करें और वो तुरंत आपके SmartArt पे अप्लाई हो जाएगा। इसी तरह अगर आप कोई दूसरा SmartArt लेते हैं उस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप इसके लेआउट मोड को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए लेआउट गैलरी में जाएंगे और वहाँ पे आपको पहले से बने हुए बहुत सारे लेआउट के ऑप्शन मिल जाएंगे। जो भी आपको अच्छा लगे बस उस पर क्लिक करें और तुरंत वो आपके SmartArt पे अप्लाई हो जाएगा। जब आप किसी तरह का भी SmartArt अपने डॉक्यूमेंट पे इंसर्ट करते हैं तो आप उसमें देखेंगे कुछ शेप्स भी मिलेंगे और कुछ टेक्स्ट प्लेस होल्डर भी मिलेंगे जिनमें आप टेक्स्ट प्लेस कर सकते हैं। कुछ लेआउट ऐसे भी हैं जिनमें आपको तस्वीर भी इंसर्ट करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं इसमें अभी टेक्स्ट इंसर्ट करने का ऑप्शन मिलता है। चलिए इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैंने लिख दिया ए, इस पे मैंने क्लिक किया और लिखा बी, इस पे सी और इस पे डी। मैं इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप आसानी से इन्हें पहचान सकें। इसके अलावा इसका स्टाइल अगर हम चेंज करना चाहते हैं तो किसी दूसरे स्टाइल पे क्लिक किया हमने और ये देखिए स्टाइल इस पे लग गया। कलर चेंज करना चाहते हैं तो हमने कलर भी चेंज कर दिया। अब हम चाहते हैं कि इसमें इमेज भी लगा सकें तो इसके लिए आप लेआउट्स में जाएं और यहाँ पे एक ऐसा लेआउट चुनें जिसमें पहले से इमेज का प्लेस करने का ऑप्शन हो, जैसे कि ये। इस पे मैंने क्लिक किया और आप देख सकते हैं कि ये एक पिक्चर ऑर्गेनाइज चार्ट है, तो इस पे मुझे पिक्चर भी इंसर्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिस पे क्लिक करके हम तुरंत फ्रॉम ए फाइल लेते हुए किसी भी इमेज को यहाँ पे लगा सकते हैं। जैसे एक इमेज हम लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे हमने किसी इमेज को चुना, जैसे ये मैंने ले लिया लॉयन वाला, और यहाँ आप देख सकते हैं तुरंत लॉयन इंसर्ट हो गया। इसी तरह दूसरे पे क्लिक करते हैं, फ्रॉम फाइल में जाते हैं और यहाँ से कोई भी एक इमेज हम चुन लेते हैं और वो इमेज तुरंत वहाँ पे प्लेस हो जाता है। इस तरह से आप इजीली इसमें इमेज भी प्लेस कर सकते हैं। SmartArt को आप SmartArt स्टाइल के द्वारा तो फॉर्मेट कर ही सकते हैं, साथ ही आप चाहें तो इसके एक एक शेप को सिलेक्ट करके उसे अलग तरीके से फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे मैं इस पे क्लिक कर रहा हूं तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ ये शेप सिलेक्ट हुआ। इसके बाद हम फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे। फॉर्मेट टैब पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमें दो चीज़ें मिलती हैं, एक मिलता है वर्ड आर्ट स्टाइल और दूसरा मिलता है शेप स्टाइल। शेप स्टाइल के द्वारा हम इसके शेप को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे मुझे ये कलर नहीं चाहिए, मुझे दूसरा कुछ स्टाइल चाहिए तो ये मैंने ले लिया। अगर शेप इफेक्ट्स में जाएं तो यहाँ से हम प्रीसेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अलग-अलग तरह के प्रीसेट भी हम इसमें लगा सकते हैं, जो कि हमने प्रीवियस क्लास में आपको डिटेल से बताया था जब हमने शेप पे आपको क्लास दिया था। इसी तरह अगर आप इसमें वर्ड आर्ट स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं।
और अगर आप चाहते हैं कि वर्ड आर्ट स्टाइल सारे के सारे शेप्स पे एक साथ अप्लाई हो जाए तो आप ऐसा करेंगे कि इसके मेन बॉर्डर पे क्लिक करेंगे, जिससे ये कंप्लीट SmartArt सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप किसी भी वर्ड आर्ट पे क्लिक करें और वो पूरा का पूरा अप्लाई हो जाएगा आपके SmartArt पे। आप चाहें तो एक एक पे भी क्लिक करके इसे चेंज कर सकते हैं। आप इसके कलर को चेंज कर सकते हैं, इसके बॉर्डर को चेंज कर सकते हैं और इसमें जो आपने थ्री डी इफेक्ट्स वगैरह लगाया है वो भी आप एक एक को क्लिक करके सेलेक्ट करके चेंज कर सकते हैं। SmartArt Insert करने के बाद अगर आपको लगे कि इसमें कुछ एक्स्ट्रा शेप ऐड करने चाहिए या कुछ शेप को डिलीट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे हम चाहते हैं कि यहाँ पे एक और शेप ऐड हो जाए तो इसके लिए हम क्या करेंगे, किसी भी शेप पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे पास डिज़ाइन और फॉर्मेट के दोनों टैब नजर आने लगेंगे। डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे और डिज़ाइन टैब पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे क्रिएट ग्राफिक में देखेंगे ऐड शेप का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और तुरंत ही एक नया शेप यहाँ पे ऐड हो जाएगा। जब आप अपने SmartArt में नए शेप ऐड करते हैं तो उन्हें अरेंज करने की आवश्यकता होती है, या, या कई बार ऐसा भी होता है कि जो SmartArt आपने ले रखा है और उसमें जो शेप्स बने हुए हैं वो प्रॉपर तरीके से नहीं है, उन्हें अरेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, तो वो भी आप कर सकते हैं। जब भी आप किसी SmartArt पे क्लिक करते हैं, उसके बाद उसके जिस शेप को आप अरेंज करना चाहते हैं उस पर क्लिक करते हैं तो डिज़ाइन टैब के अंदर आपको क्रिएट ग्राफिक के अंदर कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जिनमें एक ऑप्शन है प्रमोट। अगर इसके द्वारा आप क्लिक करते हैं तो ये तुरंत अपने से ऊपर वाले लेवल पे चला जाएगा। अगर हम डिमोट पे क्लिक करेंगे तो ये अपने से नीचे आ जाएगा। तो जैसे हम इस पे प्रमोट पे क्लिक करते हैं तो ये प्रमोट हो जाएगा। प्रमोट होने पे आप देखेंगे कि यहाँ पे दो और नए ऑप्शन आपको नजर आने लगते हैं, मूव अप और मूव डाउन। ये क्या करता है, आपने जिस शेप को ले रखा है अगर आप चाहते हैं कि वो एक स्टेप आगे या एक स्टेप पीछे हो जाए तो इसके द्वारा आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं डाउन पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये एक एक स्टेप पीछे आ रहा है। अगर मैं अप पे क्लिक करता हूं तो ये एक एक स्टेप करके आगे चला जाता है। इसी तरह दूसरे भी SmartArt हैं, उनमें भी आप इनके द्वारा अपने शेप को अरेंज कर सकते हैं। अगर कभी आपको ऐसा लगे कि जो SmartArt आपने ले रखा है उसमें कुछ शेप्स एक्स्ट्रा हैं तो आप उन्हें डिलीट भी कर सकते हैं। डिलीट करने के लिए SmartArt के उस शेप पे क्लिक करेंगे तो वो शेप सिलेक्टेड हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं कि अभी हमने इस शेप को सिलेक्ट कर रखा है, हमने कंप्लीट SmartArt को सिलेक्ट नहीं किया है, हमने सिर्फ शेप को सिलेक्ट किया है। अब इसके बाद अगर हम कीबोर्ड से डिलीट की दबाते हैं तो ये शेप यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसी तरह अगर मुझे कंप्लीट SmartArt को डिलीट करना हो तो हम शेप को सिलेक्ट नहीं करेंगे, हम SmartArt को सिलेक्ट करेंगे। तो SmartArt को सिलेक्ट करने के लिए इसका जो मेन बॉर्डर है इसके किसी भी एंकर पॉइंट पे एक बार क्लिक कर देंगे तो ये SmartArt सेलेक्ट हो जाएगा। जब SmartArt सेलेक्ट होगा तो आप देखेंगे कि किसी शेप पे भी आपको छोटे-छोटे जो एंकर पॉइंट नजर आ रहे थे वो नहीं नजर आएंगे, सिर्फ आपको SmartArt में ही नजर आएंगे। अब अगर आप कीबोर्ड से डिलीट की दबाते हैं तो ये कंप्लीट SmartArt यहाँ से रिमूव हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा।
इस वीडियो क्लास में यहीं तक। आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं इसे आप खुद से बनाने का अभ्यास करेंगे और अगर ना बने तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, इससे संबंधित वीडियो भी हम आगे लेके आएंगे। आगे आने वाले वीडियो क्लासेस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Bye, thank you.